नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। बिहार में राजनीतिक उठापटक के बाद अब सब कुछ ठीक हो गया है। आपको बता दें कि BJP अब पूरी तरह लोकसभा चुनाव की तैयारी में लग गई है। इस बीच चर्चाओं का बाजार और गर्म हो गया है कि अब सम्राट चौधरी, जो कि BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं और बिहार के उप मुख्यमंत्री भी हैं, ऐसे में अब प्रदेश अध्यक्ष की बदलाव की चर्चाएं काफी तेज हो गई हैं। कहा जा रहा है कि सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री बनने के बाद पार्टी को उतना समय नहीं दे पा रहे हैं जितना उन्हें देना चाहिए। तो ऐसे में अब पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष के बदलाव की चर्चा काफी जोर से हो रही है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को बिहार सरकार में उप मुख्यमंत्री बनने के बाद अब प्रदेश अध्यक्ष में बदलाव की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। माना जा रहा है कि शुक्रवार और शनिवार को दिल्ली में होने वाली राष्ट्रीय परिषद की बैठक के बाद बिहार के नेता लोकसभा चुनाव को लेकर मैदान में सक्रिय हो जाएंगे। भाजपा सूत्रों का कहना है कि नेतृत्व किसी रुझाऊ और आक्रामक छवि के नेता की तलाश में है जो सम्राट चौधरी की जगह को भर सके। ऐसे में अध्यक्ष बनाए जाने को लेकर जातीय समीकरण को भी साधा-, साधने की कोशिश की जाएगी। एनडीए की सरकार बनने के बाद नंदकिशोर यादव को विधानसभा अध्यक्ष बना दिया गया, जो यादव जाति से आते हैं, जबकि सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा उप मुख्यमंत्री बने हैं। दोनों क्रमशः कुशवाहा और भूमिहार जाति से आते हैं। भाजपा कोटे से मंत्री बने भीम सिंह चंद्रवंशी समाज से आते हैं। भाजपा के लोगों का कहना है कि अनुसूचित जाति से आने वाले किसी भी नेता को बड़ी दायित्व नहीं मिली है। ऐसे में माना जा रहा है कि पार्टी किसी अनुसूचित जाति से आने वाले नेता को अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंप सकती है। वैसे कहा यह भी जा रहा है कि लोकसभा चुनाव तक पार्टी सम्राट चौधरी को अध्यक्ष पद से हटाने का जोखिम नहीं उठाना चाहती है। बिहार में पार्टी अन्य तैयारियों में भी जुटी हुई है। विधानसभा में संख्या बल को लेकर पार्टी की कोशिश जारी है कि पहले चुनाव को ध्यान में रखते हुए कार्यों का निर्णय लिया जाए। इसके बाद कोशिश यह भी है कि अपने पाले में कई और विधायकों को लाया जा सके। तो आपको बता दें कि सरकार अब बदल चुकी है और सभी पार्टियां अपने अपने स्तर से चुनाव की तैयारी में लग गई हैं। आपको बता दें कि ऐसे में BJP प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के पद को लेकर अब काफी गहमागहमी मची हुई है। पार्टियों का कहना है कि इस, इस तरीके से जैसे पार्टियों में विभाजन हुआ है तब से सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री बने हैं और अब पार्टी में वो अपना ज्यादा समय नहीं दे पा रहे हैं। ऐसे में अब पार्टी के लिए कोई नया प्रदेश अध्यक्ष चाहिए। तो ऐसे में अब इसकी खोज जारी है। इसके साथ साथ इसमें भी जातीय समीकरण को साधने का प्रयास किया जा रहा है। अनुसूचित जाति से अभी तक आ, कोई नेता को बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिली है। तो ऐसे में अब आ, अनुमान लगाया जा रहा है कि प्रदेश अध्यक्ष पे प्रदेश अध्यक्ष के पद पे किसी अनुसूचित जाति के नेता को लाया जाएगा। लेकिन एक बात यह भी है कि अभी लोकसभा चुनाव तक पार्टी प्रदेश अध्यक्ष के पद पे कोई भी किसी भी तरीके का रिस्क लेना नहीं चाहती है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।